बिसमिल्ला रह्मान इर्वाहीम, असलाम वालेकूम, मेले तमाम वीवर्स को मेरा प्यार भरा सालाम, उमीद करती हूँ के आप सब लोग बलकल खायर गत्से होंगे, वालकम बैक टू माई योचिप चैनल, टेस्टी कुकिंग टेबल सेटें, दोस्तों आज की जो रेसिपी मैं आपके बास लेकर आई हूँ, वो बहुत ही रिफ्रेशिंग और बहुत ही हल्दी सा एक ड्रिंक है, जिसका नाम है फालसे का जूस, गर्मी जिसका से आज कल गर्मी चल रही है, गर्मी की शिदत में बहुत ही ज़्यादा ये कमी करता है, बास उकार जिगर में गर्मी या मेदे में गर्मी वरा हो जाती है, तो उसके लिए फालसे का ये जूस बहुत ही ज़्यादा फाइदे मन्द है, बहुत ही असानी से ये त्यार हो सकता है, जितनी दे त आप हम इसके अंदर चीनी का इस्तमाल करेंगे मैंने यहाँ पर तक्रीब आदा कप के करीब चीनी दी है और एक कप के करीब मैं फालसे का इस्तमाल कर रही हूँ और उसके साथ ही साथ वन बै फूर टी स्पून में इसमें काला नमक इस्तमाल करूंगी आप चाहें तो आप चींटी और नमख का इस्तमाल अपने टेस्ट के मताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं तो चलें फालसे का जूस बना लेते हैं जी तो फालसे का जूस बनाने के लिए हम यहां पर एक ब्लेंडर ले ले लेंगे और इस blender के अंदर हम इस फालसे एड़ करेंगे फालसे एड़ करने के साथ ही साथ हम इसके अंदर एक कपरे करीब पानी एड़ करदेंगे यह शुगर भी इसके अंदर शुड़ी जाएगी और इसके साथ ही साथ यह नमक हम इसंके अंडर डाल देंगे और इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे तो यह फालसे का शल्ड बढूँ जुभ कमने त्यार कर लिया है अब हम इसको चान लेंगे किसी भी बरतन में करकर आप इसको अची तरह से चान ले आप इसको जूर ट्राइ कीजिएगा यह टेस्ट में भी बहुत अच्छा है और किर्मियों में बहुत ही फाइदे मन्द है और इसके साथ ही साथ अगर आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो काइंडरी लगे इसको लाइक यूर और कमेंड बे कीजिएगा जी तो यह हमने फालसे का जूस जो है वो चान लिया है अब हम इसको किसी गिलास में निकाल लेंगे जी तो यह हमारा मज़ेदार सा रिफ्रेशिंग और हेल्दी सा फालसे का जूस जो है वो त्यार हो चुका है हम इसको को दीने के पतों से गार्मिश कर रहेंगे आप इसको जू ट्राइ कीजिएगा बहुत ही मज़ेदार यह बनता है अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा गर्मियों के सीजन में हेल्दी और रिफ्रेशिंग सी चीज़े बनाएं और इसको एंजॉई करें अल्ला ताला आप लोगों को बहुत खुश रखे फिर मिलेंगे इंशालला नेक्स वीडियो में थैंक यू वेरी मच और अल्ला हाफिज